देखिए मैंने एक टाइम स्केल बना रखा है, basically it's a time scale for interest under section 234 A B C, तीनों इंटरेस्ट हम पढ़ते हैं मेन। टाइम स्केल से माइंड में हमारे को एक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। देखिए समझाता हूँ मैं। ये मैंने देखिए सबसे पहले लिया है 1 अप्रैल 2019 से लेकर 31 मार्च 2020, मतलब नेचुरली 19-20 का क्या हो गया, प्रीवियस ईयर। इस प्रीवियस ईयर में आप क्या अर्न कर रहे हो, इनकम अर्न कर रहे हो, ठीक है। और इस इनकम को एस्टिमेट करना हमको एडवांस टैक्स पेमेंट करने के लिए, ठीक है। और ये टाइम स्केल है 2021, मतलब ये क्या हो गया आपका असेसमेंट ईयर, तो मैंने लिख दिया यहाँ पर असेसमेंट ईयर, और ये हमारा प्रीवियस ईयर, दिख रहा है आपको। अब क्योंकि एडवांस टैक्स की इंस्टॉलमेंट हम जानते हैं तो मैंने यहाँ पे एक इंस्टॉलमेंट की डेट्स बना दी है, दैट इज फिफ्टींथ जून, 15/9, 15/12 और 15 मार्च। इसमें मेरे को 15% टोटल एस्टिमेटेड टैक्स का, सॉरी जितना भी रिटर्न इनकम पे जो टैक्स है, टैक्स ऑन रिटर्न इनकम, उसका टोटल लाइबिलिटी का 15% जमा करना है, 45, 75, 100, ये भी जानते हैं आप। और ब्रैकेट में देखिए मैंने 12 और 36 क्यों लिख रखा है, क्योंकि 12% भी कर दोगे, पन-, 36 भी कर दोगे सेकेंड इंस्टॉलमेंट, तो 234C का इंटरेस्ट नहीं लगता, ठीक है। और यहाँ पर देखिए फिर मैंने असेसमेंट ईयर लिख दिया है। असेसमेंट ईयर में मैंने एक यहाँ पर असेसमेंट ईयर में एक डेट लिखी है 1 नंबर। ये डेट बेसिकली मैंने क्या लिखी है, देखिए 1 नंबर, इसको पढ़िए, due date of filing return under section 139(1), और मैंने एज्यूम यहाँ पर या तो जुलाई हो सकती है या सितंबर हो सकती है, तो मैं सितंबर एज्यूम करके चल रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद डिपार्टमेंट का रिटर्न जाने के बाद डिपार्टमेंट एक पर्टिकुलर डेट में क्या किया, असेसमेंट, इस डेट में असेसमेंट किया है, उसका भी एक डेट हम लिख लेंगे यहाँ पर असेसमेंट। अब देखिए एक एक करके समझ, सबसे पहले हमको पढ़ना चाहिए 234C, क्योंकि प्रीवियस ईयर से रिलेटेड। देखिए 234C, तो 234C में मैंने क्या लिखा है यहाँ पर, देखिए 3 महीने का इंटरेस्ट इस पे लगेगा, जो शॉर्टफॉल रहेगा इस पे शॉर्टफॉल पे 3 महीना, इस पे शॉर्टफॉल पे 3 महीना, इसमें 1 महीना, ठीक है। और नोट नंबर 2 में इसके संबंध में बनाया है 1% पर मंथ और part thereof naturally of the difference, किस चीज़ के डिफरेंस पे ब्याज लगेगा, बिटवीन, अब जो शॉर्टफॉल बोलते हैं उसको सिंपल लैंग्वेज लिखा हूं मैंने, advance tax should be paid, कितना पेड होना चाहिए, ठीक है, that on return tax on due date less advance tax actually paid up to the due date, इसके डिफरेंस पर इंटरेस्ट लगने वाला है। हालांकि फर्स्ट 2 इंस्टॉलमेंट में हमको एक बार 12 और 36% की भी चेकिंग कर लेना चाहिए। तो ये हो गया 234C का इंटरेस्ट। अब बात करते हैं 234B के इंटरेस्ट पे। मैंने यहाँ पर नोट नंबर 3 लिखा है, ये देखिए, payable only when Total advance tax paid during the previous year, total जितना भी आपने एडवांस टैक्स पेड किया प्रीवियस ईयर मतलब 31 मार्च तक, इवन 15 मार्च लास्ट इंस्टॉलमेंट है, लेकिन 15 मार्च से 31 मार्च के बीच में भी जो पैसा दिया वो भी एडवांस टैक्स में काउंट हो जाएगा। During the previous year is less than 90% of assessed tax, तभी एडवांस टैक्स 234B का इंटरेस्ट होगा। अब देखिए 234B का इंटरेस्ट मैंने यहाँ पर टाइम स्केल बनाया, ध्यान से देखिए, आगे जाइए, ये देखिए कहाँ से शुरू कर रहा हूँ मैंने, 1 अप्रैल 2020, क्योंकि 31 मार्च 2020 तक 234C का इंटरेस्ट पेमेंट हो गया। अब 1 अप्रैल 2020 से कहाँ तक चलेगा ये? ये चलेगा असेसमेंट की डेट तक, रिटर्न फाइलिंग की डेट तक नहीं। हाँ, ये अलग बात है कि एसएससी जब रिटर्न फाइल करेगा तो उस डेट तक जितना उसको लगेगा यार इतना इंटरेस्ट बन रहा है वो इंटरेस्ट जमा कर देगा, क्योंकि एसएससी जब रिटर्न फाइल करता है तो न केवल वो बैलेंस टैक्स जो टैक्स दिखता है पेबल वो पे करता है, बल्कि 234 A B C का इंटरेस्ट भी वो कैलकुलेट करके पे कर देता है सेल्फ असेसमेंट टैक्स के अंदर, ठीक है। बट एक्चुअल इसका इंटरेस्ट चलेगा जब असेसमेंट होगा जब तक, क्योंकि असेसमेंट में टैक्स बढ़ सकता है, तो 234B और सी का इंटरेस्ट भी रिवाइज होता है। देखिए 234B और ए का ऐसा इंटरेस्ट है जो कि असेसमेंट में अगर टैक्स बढ़ गया तो वो भी रिवाइज हो जाएगा, लेकिन सी का रिवाइज नहीं होता, ठीक है, ओके। और फिर 234A की बात करें तो नोट नंबर 4 लिखा हूं मैं, काय का इंटरेस्ट है ये, आप रिटर्न फाइलिंग में पढ़े थे उसको यहीं पर मैं इनकॉर्पोरेट कर दिया हूँ, नोट नंबर 4। अच्छा, पॉइंट नंबर 3 में देखिए आपने देखा होगा एसेस्ड टैक्स लिखा है, 234B और ए दोनों इंटरेस्ट एसेस्ड टैक्स पे फाइनली लगता है, भले रिटर्न फाइल करते समय एसएससी के पास तो ऑप्शन नहीं, वो रिटर्न टैक्स पे जमा कर देता है, वो एक अलग बात है। देखिए ये भी एसेस्ड टैक्स लेस जो भी एडवांस टैक्स है, TDS, TCS, relief 89 अभी पढ़ रहे थे ना अपन, एएमटी क्रेडिट माइनस करना जो आता है उसमें टैक्स लगता है। और कब से लगता है? नेचुरली 234A का इंटरेस्ट लग क्यों रहा है? डिले फाइलिंग ऑफ रिटर्न, ठीक है, ये बिलेटेड रिटर्न के कारण लगता है, बिलेटेड रिटर्न के कारण लगता है। तो देखिए रिटर्न फाइलिंग की ड्यू डेट जब हमारी ये इस डेट से कब तक लगेगा, जब तक हमारा असेसमेंट नहीं हो जाता, ये यहाँ तक दिख रहा है आपको, ये वाला एरिया, ये, ये एरिया देखिए इस पॉइंट पर लगेगा। तो इस टाइम स्केल से हमारा माइंड सेट होता है कि हाँ भाई इस, इस पीरियड में लगता है। और अगर आपको दिख रहा होगा तो ये एक ऐसा पीरियड है, ये वाला पीरियड ऐसा है जिसमें कॉमन दो इंटरेस्ट एक साथ लग रहा है। रिटर्न फाइलिंग बाद 234B का और ए का इंटरेस्ट एक साथ लग रहा है, मतलब 2% इंटरेस्ट लग रहा होगा उस पॉइंट पर। तो एक यूनिक पॉइंट है इसका। चलिए अब मैंने इसमें जितना भी आपको टाइम स्केल से समझ में आया होगा उसके लिए मैंने एग्जाम्पल जनरेट किया है, और बहुत डिटेल एग्जाम्पल है, मतलब आपके पूरा कंप्लीट करेगा इसको ये। तो इसमें पेशेंस रखना और ध्यान से समझना, और मैं समझा दूंगा उसके बाद एक बार बस बना के देखना, इसका कोई क्वेश्चन बनाने की जरूरत नहीं फिर आपको। देखिए।
Tax on return income. तो पहला इंफॉर्मेशन मैंने दिया है एग्जाम्पल का। ये एग्जाम्पल किस चीज़ से रिलेटेड है? 234 ए बी और सी से रिलेटेड है। टैक्स ऑन रिटर्न इनकम, ये टैक्स है, देखिए 1.5 लाख रुपए टैक्स, मतलब जो रिटर्न फाइल हुआ है, रिटर्न फाइल हुआ है उसमें जो इनकम है उसमें फाइनल टैक्स 1,50,000। मैं सिंपल फिगर लिया हूँ ताकि हम फटाफट कैलकुलेट कर सकें। फिर पॉइंट नंबर 2 लिखा है मैंने tax as per assessed income, मतलब डिपार्टमेंट ने जब असेसमेंट किया तो उसने इनकम बढ़ा दी, बोले आपकी कुछ कुछ इनकम छुपी हुई थी निकल गई और ये भाई 2 लाख रुपए टैक्स लगेगा। ठीक है भाई। अब एसएससी ने जब रिटर्न फाइल किया तो उसको 1.5 लाख टैक्स लग रहा था, इट्स ओके, डिपार्टमेंट ने 2 लाख की ओके, लेकिन ये सब तो फाइनल बाद में हुआ होगा ना असेसमेंट ईयर में। जब वो एडवांस टैक्स पेमेंट कर रहा था वो तो एस्टिमेट बेस पर कर रहा था, तो उसमें जो भी उस समय उसके माइंड में एस्टिमेट आया होगा उसके बेस पर उसने देखिए पॉइंट नंबर 3 में एडवांस टैक्स पेड किया है ऑन 15/6 को, फिर 15/9 को, 15/12 लास्ट डेट पे ही कर रहा, पहले भी कर सकता था बट लास्ट डेट पे करता गया। और ये वाली एडवांस टैक्स देखिए 31 मार्च को किया, 15 मार्च के बाद, लेकिन है एडवांस टैक्स। अगर आप अब ये पूरा देखेंगे ना, टोटल उसने प्रीवियस ईयर में उसको जमा तो 1.5 लाख कर देना था, लेकिन एस्टिमेट नहीं हो पाया होगा, तो देखिए कितना जमा कर दिया उसने, 2,15,000 रुपये ही जमा कर पाया है, सॉरी 1,15,000। ठीक है। उसके बाद मैंने कुछ और इन्फॉर्मेशन दी है, due date, point number 4, due date of R O I under section 139(1 is 30/9, मैं एज्यूम कर रहा हूँ 30/9 ड्यू डेट है। फिर पॉइंट नंबर 4, डेट ऑफ फाइलिंग, एक्चुअली हमने रिटर्न फाइल की 31 दिसंबर 2020, मतलब लेट रिटर्न फाइल किया है। फिर मैंने दिया है SSC paid all the balance tax, SSC जब रिटर्न फाइल किया तो एडवांस टैक्स जमा कर दिया था, फिर जो बैलेंस टैक्स है along with interest payable on the day, on the date of filing return, मतलब sorry date of filing return जो है वो है हमारी 31/12, तो 31/12 को उसने पूरा ड्यूज क्लियर कर दिया जो उसको दिखता था कि भाई इतना मेरा टैक्स है, इतना मेरा फाइनल इनकम हो, इतना मेरा इंटरेस्ट लगेगा, पूरा वगैरह ड्यू फाइनल कर दिया। फिर income tax department make a scrutiny, मतलब जांच किया रिटर्न की, as make final assessment and make, और फाइनल असेसमेंट किया and make final assessment on 15 मार्च 2021 को and finalise the tax on total income. हमने ऊपर भी पढ़ लिया है, तो उसने फाइनल टैक्स 2 लाख रुपए निकाला, डेढ़ नहीं है, बोले ज़्यादा है आपका tax. And also raise the demand, फिर उसने डिमांड रेज कर दिया of the balance tax and the interest payable. तो जो बैलेंस टैक्स है और उसके इंटरेस्ट की, ये हमको निकालना है मेनली।
अब देखिए क्या लिखा हुआ है, compute interest payable by SSC at the time of filing ROI. तो रिटर्न फाइल करते समय वो कितना इंटरेस्ट दिया होगा एसएससी ने, and also calculate the balance extra interest payable after department scrutiny. तो दो फोल्ड में काम करेंगे। जब एसएससी रिटर्न फाइल कर रहा था उस समय तो उसको पता नहीं था डिपार्टमेंट क्या करेगा, तो उस समय उसको क्या लगता था तो उसके हिसाब से इंटरेस्ट निकालेंगे अपन, ठीक है। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं question. Computation of filing of return under section R O I on thirty first. Basically हम कंप्यूटेशन कर रहे हैं इंटरेस्ट की, 234 computation on filing of return, on filing return file करते समय कब फाइल किया हमने, हमने किया 31/12/2020 को रिटर्न फाइल किया। तो interest under section 234C based on return tax, ये तो रिटर्न टैक्स पे ही निकलता है, बाद में भी रिवाइज नहीं होगा, एसेस्ड टैक्स बढ़ जाएगा तो भी रिवाइज नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए इसको मैं सिंप्लीफाइड कर दिया हूँ। सबसे पहला कॉलम बनाया मैंने due date of advance tax, तो 15/6, 15/9, 15/12, 15 मार्च, ये ड्यू डेट्स याद रखना, कई बार क्वेश्चन ने एमसीक्यूज में सीधा पूछ लेता है। फिर मैंने एक, एक और टारगेट बना दिया, हालांकि बनाया नहीं जाता, मिनिमम टारगेट क्यों बनाया 12 और 36% का, तो मिनिमम टारगेट इसलिए बनाया कि भाई इतना भी हो जाता है तो ये दो इंस्टॉलमेंट तो कम से कम इंटरेस्ट बच जाएगा हमारा। लेकिन स्टैंडर्ड डिपॉजिट हमारा होना चाहिए 15%, 45%, 75 और 100। अब आप पहले परसेंटेज के बेस पर कितना होना चाहिए वो निकाल लेते हैं। तो हमारा रिटर्न टैक्स कितना, 1.5 लाख, तो देखो जरा 1.5 लाख का 1,50,000 है हमारा रिटर्न टैक्स, उसका 12% निकालो तो देखिए 18,000, 36%, 54,000, ये सब आ रहा है कि नहीं आ रहा है देख लीजिए आप। 1.5 लाख का परसेंटेज है सब रिटर्न टैक्स। तो इतना जमा होना चाहिए था और मिनिमम इतना भी कर देंगे तो चल जाएगा, लेकिन एक्चुअल जमा कितना हुआ अब क्वेश्चन पे देखिए। 15 जून को उन्होंने 20,000 जमा किया था तो 15 जून तक 20,000 ही जमा हो पाया। फिर 15/9 को उन्होंने 30,000 जमा किया था, देखिए क्वेश्चन में जाके ये देखिए 15/9 को 30, तो 15/9 तक कितना हो गया, ये देखिए ऑन है ना ये, तो 15 जून को 20 किया, फिर 15/9 को 30 किया, तो 15/9 तक कम्युलेटिव है, 15/9 तक टोटल कितना हो गया 50। तो देखिए 15/9 तक यहाँ हो गया 50, पंद्रह, पंद्रह बारह तक हो गया यहाँ पर 1 लाख, फिर यहाँ हो गया 1,10,000, ऐसा अलग अलग डेट्स पे डिपॉजिट हुआ है। तो देखिए पंद्रह नौ छः तक उन्नीस हज़ार, पंद्रह छः तक बीस हज़ार, पंद्रह नौ तक पचास कर दिया था, पंद्रह बारह तक एक लाख कर दिया था और पंद्रह तीन तक एक दस। अब देखिए एडवांस टैक्स भले एक लाख पंद्रह हज़ार जमा किया, लेकिन पंद्रह तीन तक के टारगेट में एक दस ही हो पाया। अब हम निकालेंगे डिफरेंस कितना कम पड़ गया। अब ध्यान से देखना, मैंने क्वेश्चन को ऐसा क्रिएट किया है, होना चाहिए था बाईस पाँच सौ, दिख रहा है आपको पहली इंस्टॉलमेंट, लेकिन किया है बीस। शॉर्टफॉल तो है, लेकिन यहाँ मैंने शॉर्टफॉल नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? क्योंकि अठारह हज़ार का मिनिमम डिपॉजिट तो कर दिया ना उसने, तो यहाँ ब्याज नहीं लगेगा, ऐसे कम है तो ये इस छोड़ दिया मैंने। दूसरा देखिए, होना चाहिए था sixty seven five hundred, minimum fifty four thousand होना चाहिए, तो इसने मिनिमम भी अचीव नहीं किया सेकंड इंस्टॉलमेंट में। तो अब यहाँ पर तो डिफरेंस निकालेंगे, लेकिन डिफरेंस किसका निकालेंगे? इन दोनों का ही निकालेंगे, दैट इज सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है। और फिर यहाँ पर तो अब यहाँ पर कोई गणित नहीं है, तो एक, एक बारह पाँच सौ होना चाहिए था, एक किया तो बारह पाँच सौ का शॉर्टफॉल हो गया, एक पचास होना चाहिए था और एक दस हुआ तो शॉर्टफॉल चालीस हज़ार का हो गया। बस अब पहले शॉर्टफॉल पे, पहले शॉर्टफॉल पे तीन महीने का ब्याज, मतलब एक परसेंट एक महीने का, तीन महीने का तीन परसेंट, तो देखिए पाँच सौ पच्चीस रुपये आ रहा है कि नहीं आ रहा है, निकालते जाओ आप, बारह हज़ार पाँच सौ का तीन परसेंट और चालीस हज़ार का एक परसेंट, ये टोटल मिलाकर तेरह सौ रुपये रिटर्न फाइल करने के समय टू थर्टी फोर सी का इंटरेस्ट भी एसएससी ने पे किया होगा। This is interest under section two thirty four C. अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स टू थर्टी फोर। अब आप वीडियो को रोककर थोड़ा एनालाइज कर लेना अगर कॉन्फिडेंस नहीं आया होगा तो। अब मैं आगे चल रहा हूँ टू थर्टी फोर बी में क्या लिखा है देखिए मैंने, interest under section two thirty four B. Actually this interest, मैं प्रोविजन लिख रहा हूँ फिर से, is payable if total advance tax paid during the previous year is, पूरे प्रीवियस ईयर में जो एडवांस टैक्स दिया कितना दिया, एक लाख पंद्रह हजार, is less than ninety thousand of assessed tax. वहाँ तो एसेस टैक्स से देखते हैं, लेकिन रिटर्न फाइल करते समय आपके पास कौन सा टैक्स है, रिटर्न टैक्स ही है, तो टेंटेटिवली एसएससी उसी पे कैलकुलेट करेगा। But at the time of filing R O I, return of income, would have, would have been worked out on return tax, लेकिन उसने वर्क किया, would have been worked out, उसने वर्किंग की होगी रिटर्न टैक्स पे, जो कितनी है देखिए, जो कि है actual advance tax paid, actual advance tax paid हुआ एक लाख पंद्रह हजार। ध्यान रखना नीचे लिखा है मैंने एक पॉइंट, इंक्लूडिंग पेड आफ्टर पंद्रह मार्च बट बिफोर इकतीस मार्च, बिफोर या अप टू, अप टू लिखना चाहिए मेरे को, बट अप टू इकतीस मार्च।
अप टू। फिर 90% ऑफ रिटर्न टैक्स, क्योंकि इनकम एसएससी तो यही मानकर रिटर्न फाइल किया ना भाई, यही फाइनल टैक्स है, और अगर डिपार्टमेंट ने कोई चेंज नहीं भी करेगा तो फिर तो वही फाइनल हो जाएगा। तो इसका 90% देखो कितना रहा, एक पैंतीस, तो भैया उसने 90% भी अचीव नहीं किया, मतलब टू थर्टी फोर सी का इंटरेस्ट, बी का इंटरेस्ट लगेगा। देखिए क्या लिखा मैंने ब्लू में, since 1 is less than 2, therefore interest under section 234B is payable as follows. कैसे पेमेंट होगा? डिफरेंस रिटर्न टैक्स है 1.5 लाख, एडवांस टैक्स दिया है 1,15,000, अब वो 90% केवल चेकिंग के लिए था, डिफरेंस आपका टोटल 35,000 है और 35,000 रुपये पे आपको इंटरेस्ट लगेगा। देखिए कब से लगता है, 1 अप्रैल ऑफ असेसमेंट ईयर से लेकर असेसमेंट तक। लेकिन यहाँ पर हमारा असेसमेंट की डेट तो अभी कुछ है नहीं, तो यहाँ पर रिटर्न की फाइलिंग तक ही एसएससी जब रिटर्न फाइल करता है ना तभी तक वो निकाल कर जमा कर देता है। ध्यान रखना, डिपार्टमेंट ने असेसमेंट किया और एसएससी का रिटर्न अगर पूरी तरीके से फाइनल हो गया तो फिर उसको कुछ भी नहीं देना पड़ेगा एक्स्ट्रा। फिर एसएससी का जो रिटर्न जिस दिन फाइल किया उसी डेट को असेसमेंट मान लिया जाता है। फिर तो यहाँ पर तो देखिए 1 अप्रैल 2020 से लेकर 31 दिसंबर को रिटर्न फाइल किया, टोटल 9 महीने का पैंतीस हज़ार वन परसेंट इंटू नाइन, ये तीन हज़ार एक सौ पचास रुपये लग गया टू थर्टी फोर बी का इंटरेस्ट। और अब आ गया क्योंकि रिटर्न लेट फाइल हुआ है, सितंबर तक हो जाना चाहिए था, दिसंबर में किया है तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर 3 महीने का आपको टू थर्टी फोर ए का इंटरेस्ट लगेगा। तो ये भी सीख लेते हैं यहीं पर अपन रिटर्न फाइलिंग का। टू थर्टी फोर ए पीरियड है 1 अक्टूबर, मतलब ड्यू डेट 30 सितंबर के बाद से, 1 अक्टूबर से लेकर 31 दिसंबर 3 महीना, तो पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार क्या रिटर्न इनकम पे जो टैक्स है, है ना, 1.5 लाख रुपए, तो 1.5 लाख में कितना टैक्स उसने जमा कर दिया, समझना ये 35,000 कैसे आया भाई, 1,50,000 रुपये टैक्स है उसके हिसाब से, और उसने एडवांस में 1,15,000 तो जमा कर दिया ना भाई, तो उसके पास 35,000 रुपये तो देना बचा ना। और इस क्वेश्चन में कोई TDS TCS तो दिया नहीं है, ना ही कोई रिलीफ दिया AMT की, ना एट्टी नाइन वन की रिलीफ है, तो सीधा सीधा 35,000 रुपये पे कुल मिलाकर डिपार्टमेंट क्या चाहता है भैया, आपने लेट रिटर्न फाइल किया, हमारा टैक्स भी जमा लेट किया, तो आप उस पर बैलेंस टैक्स का ब्याज दे दो आप, तो 1% 3 मंथ। तो फाइनली जब रिटर्न फाइल कर रहा था एसएससी, तो final payment at the time of filing ROI that is 31/12/2020 को बैलेंस टैक्स दिया होगा 35,000 का चालान कैसा पटाया होगा, बैलेंस टैक्स का 35,000 और two thirty four C B A, C B A इसलिए लिखता हूँ मैं क्योंकि सबसे पहले सी लगता है, फिर बी लगता है, फिर ए लगता है, तो ज़्यादा क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में है ये। तो देखिए 1300, 3150 और 1050, और ये सब माइनस करने के बाद ये 1050 आ गया। टोटल 40,500 रुपये उसने रिटर्न फाइलिंग के दिन 31 दिसंबर को टैक्स जमा किया था।
लेकिन असेसमेंट जब हुआ तो असेसमेंट के समय भाई साहब, असेसमेंट के समय डिपार्टमेंट बोला तुम्हारा 1.5 लाख टैक्स नहीं 2 लाख टैक्स है। तो अब टैक्स तो रिवाइज हो गया, तो उसके बेस पर 234 बी और सी दोनों रिवाइज हो, ए, सॉरी, ए और बी दोनों रिवाइज होंगे, सी रिवाइज नहीं होगा क्योंकि सी ओरिजिनली रिटर्न इनकम के बेस पर ही निकाला जाता है। तो फाइनल आगे बढ़ते हैं, व्हाट हैपन, क्या लिखा मैंने देखिए, what happen on assessment by department. तो यहां लिखा है interest under section 234 B and 234 A will be revised based on assessed tax. Assessed tax base revise होगा और जो जितना डिफरेंस है वो और देना पड़ेगा, टैक्स तो देगा ही देगा डिपार्टमेंट में एसएससी। भाई 1.5 लाख टैक्स जमा किया, 2 लाख बना दिया उन्होंने, तो और फाइनल हो गया, वो तो 50,000 टैक्स देगा, लेकिन ब्याज भी तो एक्स्ट्रा हो गया, हो जाएगा, वो भी तो रिवाइज हो रहा है। अब देखते हैं final interest under section 234 B की बात करते हैं। तो देखिए फिर से वही कैलकुलेशन कर रहे हैं, एक्चुअल एडवांस टैक्स पेड है 1,15,000 और 90% ऑफ एसेस टैक्स। अब डिपार्टमेंट को, डिपार्टमेंट जब असेसमेंट कर ले तो एसेस टैक्स पता लग गया, तो 2 लाख का 90% है एक अस्सी, तो थोड़ा शॉर्टफॉल तो अभी भी आएगा। तो A is less than B, hence two thirty four A, eh, two thirty four B will be payable. Okay, then assessed tax minus advance tax, तो assess tax minus assess tax है 2 लाख और एडवांस टैक्स है 1,15,000, तो बचा 85,000, 85,000। तो amount on which interest is payable, तो फाइनल इंटरेस्ट इस पे निकलेगा। तो देखें भाई, अब समझना बात को, तो जब 85,000 पे मैं इंटरेस्ट निकालूंगा तो 1 अप्रैल से लेकर 31 दिसंबर तक मैं 85,000 पे निकालूंगा। 9 महीने आ रहे हैं देखिए आप, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 9 महीने। क्यों भाई तोड़ दिया इसमें, 9 महीने का इंटरेस्ट अलग से क्यों निकाला 1% टू 9? क्योंकि 31 दिसंबर को उसने टैक्स और इंटरेस्ट भी तो जमा कर दिया था। तो आप 85,000 में कितना टैक्स उस समय जमा कर दिया था उसने, 35,000, तो 35 तो माइनस करो ना भाई, अब उस पर ब्याज लेना तो उचित नहीं है ना। तो देखिए 85,000 पे 35,000 रुपए, ये कौन सा टैक्स है मालूम है आपको? इसको हम बोलते हैं सेल्फ असेसमेंट टैक्स। एसएससी ने 31 दिसंबर को 35,000 रुपये टैक्स जमा कर दिया था, तो उस डेट के बाद से उस पर ब्याज तो नहीं लेना चाहिए डिपार्टमेंट को, तो इसलिए लॉजिकली इसको माइनस कर दिया हमने। तो 1 जनवरी से 15 मार्च तक, 15 मार्च क्यों चला गया मैं, क्योंकि 15 मार्च को अब असेसमेंट फाइनल हुआ है। 15 मार्च तक मतलब जनवरी, फरवरी, मार्च, क्योंकि मार्च भले हाफ है लेकिन पार्ट देयर ऑफ को भी फुल लेते हैं यहाँ पर, इसलिए पूरे 3 महीने का 1% से आपका 50,000 रुपये पे लगेगा, जो डिफरेंस आ रहा है 3 महीने का। ये आ गया इंटरेस्ट। अब देखिए टोटल हमारे पास 9,150 रुपये डिपार्टमेंट ने इंटरेस्ट बना दिया, ठीक है, लेकिन 234 बी का इंटरेस्ट एसएससी ने तो जमा किया था ना, रिटर्न के साथ देखो कितना जमा किया था, 3150 जमा किया था ऑलरेडी। तो अब बैलेंस जो 234 बी पेबल आएगा वो 6000 रुपया, ये ऐसा निकलता है। ध्यान से इस क्वेश्चन को दो बार लगा लेना, कभी भी 234 A B C में बेसिक क्वेश्चंस में दिक्कत नहीं आएगी आपको। उसके बाद इंटरेस्ट अंडर सेक्शन 234 ए ये भी रिवाइज होगा, सी रिवाइज नहीं होता। तो देखिए एसेस्ड टैक्स दैट इज 2 लाख लेस एडवांस टैक्स एक पंद्रह पचासी हज़ार रुपये है, यहाँ पर भी पैंतीस हज़ार रुपये हम 1 जनवरी से हटा, तो अब 234 ए का। अब ये 1 अक्टूबर से क्यों ले रहा हूँ भाई, क्योंकि 234 ए का इंटरेस्ट लगता है बिलेटेड रिटर्न के कारण। तो रिटर्न फाइल होना था 30 सितंबर तक, तो सितंबर तक नहीं हो पाया, तो अक्टूबर से ब्याज शुरू हो गया। तो 1 अक्टूबर से 31 दिसंबर दैट इज 3 महीने पे पचासी हज़ार का 3% से 2550 रुपये आ जाएगा इंटरेस्ट। अब मैं क्यों ब्रेक किया, फिर से वही क्वेश्चन, क्योंकि पैंतीस हज़ार रुपये तो उसने सेल्फ असेसमेंट टैक्स दे दिया था, उसके बाद पैंतीस हज़ार पे ब्याज लेना ठीक नहीं है। तो 1 जनवरी से 15 मार्च तक, जनवरी फरवरी मार्च part of the month will be taken as full, तो 3 महीने का 1500 रुपये हो गया, टोटल 4050 रुपये फाइनल इंटरेस्ट 234 ए का डिपार्टमेंट मांग रहा है, लेकिन ऑलरेडी डिपार्टमेंट ने रिटर्न के साथ 1050 दे दिया, तो बैलेंस 3000 और देना है। अब देखिए फाइनल डिपार्टमेंट डिपार्ट डिमांड नोटिस कैसे निकालता है। तो final demand notice by assessing officer on assessment, that is 15 मार्च को जब असेसमेंट करेगा तो बोलेगा बैलेंस टैक्स दे दो भैया आप 2000 रुपये, 2 लाख हमारे हिसाब से एसेस टैक्स हो रहा है, आपने फाइनली डेढ़ दिया है, एडवांस टैक्स में एक पंद्रह दिया था, फिर रिटर्न फाइल करते समय 35 दिया, तो फाइनली 1.5 लाख रुपए दिया रिटर्न के बेस पर, तो 50,000 रुपये बैलेंस टैक्स ये दे दो। और बैलेंस जो इंटरेस्ट है 234 सी तो कुछ है ही नहीं, क्योंकि 234 सी तो रिवाइज होगा ही नहीं, रिटर्न के बेस पर रहता है। 234 बी अभी ऊपर हमने वर्किंग की 6000 बैलेंस बचा था, और ए ये देखिए 3000 बैलेंस बचा था, ये दिख रहा है ना 3000 बैलेंस बचा था, तो ये दे दो। तो फाइनली 59,000 की डिमांड नोटिस जारी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये जो स्टोरी है ना, इस स्टोरी से आपको 234 A B C के बारे में जो कॉन्सेप्ट क्लियर होगा ना, पहले टाइम स्केल बनाओ, उससे एक अलग ही आप। तो दोस्तों मैंने प्रयास किया था कि सेक्शन 234 A B C आपको थोड़ा सिंप्लीफाइड तरीके से क्वेश्चन वाइज समझ में आ जाए। अब आप इसकी जो थ्योरी को पढ़ेंगे तो आपको मेरे ख्याल से बहुत अच्छे से समझ में आएगा। इसकी जो मैंने क्वेश्चन यूज़ किया है उसको मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा ताकि आपके रेफरेंस के लिए वो रहेगा। और फ्रेंड्स अगर आपके नॉलेज में एनहेंसमेंट हुआ होगा या अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो सबसे पहले मेरी अपील है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करें, क्योंकि नॉलेज जितना बांटते हैं उतना बढ़ता है, ऐसा मेरा मानना है। और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इससे हमारा उत्साहवर्धन होता है और ऐसा ही और काम करने के लिए हम प्रेरित होते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद पेशेंस से इस चैप्टर को आपको सुनने के लिए, धन्यवाद।